सेर और बिल्ली मौसी ये कहानी है सेर और बिल्ली मौसी की बिल्ली को सेर की मौसी क्यों कहते हैं? बहुत समय पहले की बात है सेर जब बहुत छोटा था और बिल्ली बड़ी थी तो बिल्ली मौसी सेर को सब काम सिकाती थी वह उसे नहाना, धोना, खाना, पीना और सिकार करना यह सभी सिकाती रहती है। कुछ समय बीत जाने के बाद सेर बड़ा हो जाता है और वह अपने सारे काम खुद ही करने लगता है। एक दिन सेर पूरे जंगल में सिकार डोड़ने के लिए निकलता है लेकिन वह सिकार डोड़ते ढोड़ते धक जाता है और वह वापस घर जाने की सोचता है। सेर को बहुत तेज भूंक लगती है लेकिन वे कुछ देर और वहीं पर इंतजार करता है क्या पता कोई सिकार और आ जाए। सेर को जंगल में दो सिकार दिखाई देते हैं लेकिन वे बहुत बड़े थे और सेर छोटा था इसलिए वे उन दोनों का सिकार नहीं कर सकता था। सेर की आखरी कोशिस भी नाकाम्याब रहती है और वे वापस घर बिल्ली के पास जाने लगता है। सेर अपने मुह को लटकाते हुए बिल्ली के पास जाता है और बिल्ली मौसी के पास जाकर खड़ा हो जाता है। परेशान हुए सेर को देखकर बिल्ली कहती है अरे बेटा सेर आज क्या हुआ कैसे परेशान हो। सेर बिल्ली से कहता है अरे मौसी क्या बताऊं आज का तो दिन ही बेकार है आज पुरे दिन में कोई भी सिकार नहीं किया है और बहुत तेजी से भूख भी लगी है तेज भूक लगने की बज़े से सेर अपनी मौसी को खाने की बारे में सोचता है और बिल्ली के उपर जपटा मार देता है बिल्ली मौसी जल्दी से भाग कर पेड के उपर चड़ जाती है और उपर से सेर को देखती रहती है सेर बिल्ली से कहता है अरे मौसी तुमने तो मेरे साथ बहुत बड़ा धोका किया है सेर को बहुत तेज गुसा आता है और वह बिल्ली के उपर गुराने लगता है बिल्ली से कहती है मैंने तुमारे साथ कैसे धोका किया है तो सेर बिल्ली से कहता है तुमने मुझे सब काम सिखाए लेकिन पेड़ पर चड़ना क्यों नहीं सिखाया तो बिल्ली मौसी सेर से कहती है अगर मैं तुम्हें पेड़ पर चड़ना सिखा देती तो आज मैं जिन्दा नहीं होती मुझे तुम्हारे इरादों के बारे में पहले से ही पता था कि जब तुम बड़े हो जाओगे तो एक दिन मुझे ही खाने की सोचोगे सेर बिल्ली मौसी से कहता है अरे मौसी तुम तो सच में बहुत चालू हो लगता है मेरी दाल यहां नहीं गलने वारी है और यह कहकर सेर वहां से चला जाता है तब तक सेर ना चला जाए उससे पहले बिल्ली अपने घर से नीचे नहीं उतरती है दोस्तो हमारी वीडियो को प्लीज लाइक करें और चेनल को सब्सक्राइब करें